कैसे हो आप सभी? मैं उन्नति मैम आपके अपने Computerपुर से। तो ये है episode number two non verbal series का। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रिप्रेजेंट है। इस डायग्राम को देखिए और उसमें बताइए त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी। तो सबसे पहले हम इन डायग्राम्स में इनको काउंट करते हैं, फिर हम बताते हैं कि ये कितने इसमें आपकी ट्रायंगल्स होंगे। तो हम क्या करें, हमें पता है कि केंद्र से जो लाइनें जाती हैं उनको काउंट कर लें, तो हमें त्रिभुज काउंट नहीं करने पड़ेंगे, यानी कि one two three four five six, यानी कि छः लाइंस आपकी सेंटर से जा रही हैं, तो छः दूनी बारह, तो बारह तो आपके ये ट्रायंगल हो गए, ठीक। अब अभी मैंने बताया था कि वन टू ये मिला के थ्री हो गए, ठीक, और ये एक ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, यानी कि तीन प्लस दो ये आपके कितने बन गए, टोटल पाँच। जब पाँच इधर है तो पाँच इधर भी हो जाएंगे, ठीक। तो अब काउंट कर लीजिए, बारह प्लस पाँच प्लस पाँच कितने बन गए, बारह पाँच सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, यानी कि बाईस त्रिभुजों की संख्या इसमें होगी। ये आपका राइट आंसर। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड पर, जो कि आपकी स्क्रीन पर रिप्रेजेंट है। इसमें कहा गया है इनमें त्रिभुजों की संख्या हमको ज्ञात करनी है। डायग्राम उसी टाइप का है, बट क्या किया गया है, ये लाइन यहाँ से यहाँ तक नहीं मिली है, सिर्फ इसी पॉइंट पर मिली है, ठीक। तो सबसे पहले हम काउंट कर लेते हैं कि कितने इसमें ट्रायंगल बन रहे हैं। तो अगर हम देखेंगे तो सबसे पहले इन लाइन्स को काउंट करते हैं, इनमें ट्रायंगल्स काउंट कर लेते हैं कितने बन रहे हैं। तो आप देखिए एक दो, ये तो हमें पता है कि ये तीन बनेंगे और ये भी आपके तीन हो जाएंगे। वैसे वो पाँच हो जाते थे अगर ये लाइंस मिल जाती, नहीं मिल रही है, यानी कि तीन तीन ये हो गए। अब इनको देखें तो हमें पता है one two three four five six, six बनना है तो छः दूनी बारह, यानी कि बारह ये हो गए। तो बारह प्लस तीन प्लस तीन यानी कि बारह छः अट्ठारह, तो इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी होगी, अट्ठारह, जो कि राइट आंसर है। अब इनमें त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करनी है। तीसरा नंबर क्वेश्चन, उसमें कहा गया कितने त्रिभुज होंगे, ए एक सौ दो, बी पंचानवे, सी एक सौ आठ, डी एक सौ पाँच। तो इसको काउंट करना तो मुश्किल होगा कि उनमें कुछ छूट भी सकते हैं। तो ट्रिक ये कि सबसे पहले आप इनको नंबरिंग कर लीजिए, one two three four five six. तो हमें पता है कि सिक्स हैं, यानी कि दो तीन छः, दो तीन तीन, दो एक तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, यानी कि इक्कीस तो आपके ये हो गया। अब horizontal line one two three four, four है यानी कि पाँच से गुणा कर लें तो कितना हो जाएगा, इक्कीस गुणे पाँच, यानी कि आपका कितना हो गया, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, एक सौ पाँच त्रिभुज होंगे। तो इसमें किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में, तो D is the right answer. अब हम आते हैं अपने next question, question number fourth, जो कि आपकी स्क्रीन पर रिप्रेजेंट है। तो आप देखिए आकृति बनी है, इनमें कितने त्रिभुज होंगे, ए एक सौ पैंतालीस, बी एक सौ छियालीस, सी एक सौ चालीस, डी एक सौ सैंतालीस। तो अभी मैंने आपको इससे पहले वाले उसमें बताया था कि सबसे पहले तो इनको one two three four five six seven हमने काउंट कर लिया, तो सोलह तक छः तक अगर नंबर है तो यानी कि इक्कीस, तो इक्कीस प्लस सात कितने हो गए आपके, अट्ठाईस, तो आपके ये ट्रायंगल्स हो गए, ठीक।
फिर one two three four, four line है यानी कि एक एक्स्ट्रा और कर लीजिए, फाइव एट, ये ट्वेंटी एट इंटू फाइव हो गया। बट आपकी ये लाइन कहाँ से जा रही है, यहाँ से जा रही है, तो ये ट्रायंगल्स कितने बने, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी कि सात इसमें और ऐड कर दीजिए, तो कितना हो गया, आठ पंचे चालीस का चार, पाँच दूनी दस और चार, एक सौ चालीस प्लस सात, यानी कि वन फोर्टी सेवन। तो वन फोर्टी सेवन हमारे डी ऑप्शन में है, तो D is the right answer. अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ पर, जो कि स्क्रीन पर ऑलरेडी रिप्रेजेंट है। इसमें कहा गया है कितने त्रिभुज होंगे, ये आकृति आपको दी गई है, A fifteen, B fourteen, C nineteen, D thirty two. तो सबसे पहले इसको हम काउंट करते हैं। अगर हम काउंट करें तो ये कितने इसमें डायग्राम बन रहा है, तो आप देखिए इसमें कितने हैं। तो हम ट्रायंगल्स लिख लेते हैं, वन टू, ये हो गया आपका, यहाँ पर एक लाइन और आपकी जाएगी, तो ये आपका आ जाएगा थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन। तो आपने देखा सेंटर से लाइन कौन कौन सी जा रही है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लाइनें जा रही हैं, ठीक। तो सात गुणे दो, यानी कि जितनी लाइन सेंटर से जाती है उनका दो गुना कर देते हैं चौदह, तो चौदह हमारे बी ऑप्शन में है, तो B is the right answer. अब हम आते हैं अपने next question, question number six, जो कि स्क्रीन पर है। इसमें कहा गया कितने त्रिभुज होंगे इस आकृति में, A forty three, B forty seven, C forty four, D forty two. तो सबसे पहले तो हमें इनको काउंट करना पड़ेगा कि ये कितने हैं, ठीक। तो काउंट करने के लिए मैंने आपको बताया था अगर हम जंक्शंस को जोड़ते हैं तो क्या बनता है, ठीक। एक इनमें एट ये हुआ, एट ये, आठ ये, आठ ये, तो इन दोनों में जंक्शन अगर जुड़ा है तो दो ये हो गए, ये दो, इनके बीच जंक्शन जुड़ा तो दो ट्रायंगल आपके इधर बनेंगे, दो ट्रायंगल आपके ये हुए, ठीक। फिर इनके बीच भी दो ट्रायंगल हो गए, ठीक। लेकिन चार अलग भी बन रहे होंगे जो ऐसे ऐसे बन रहे हैं आपके, ठीक। तो चार और रख लीजिए, तो आपके कितने हो गए, आठ गुणे चार, आठ चौको बत्तीस प्लस आठ प्लस चार, कितने बन गए आपके, ये हो गए बारह, बत्तीस प्लस बारह यानी कि चौवालीस, चौवालीस हमारे सी ऑप्शन में है, तो C is the right answer. अब हम आते हैं अपने next question, question number seven, जो कि आपकी स्क्रीन पर रिप्रेजेंट है। तो देखिए आप सेवन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें कहा गया है कितने त्रिभुज होंगे, A fifteen, B sixteen, C seventeen, D eighteen. ये आपकी आकृति दी गई है। इस आकृति को हम सबसे पहले तो काउंट कर लेते हैं, ठीक है। तो काउंट करने के लिए हमें पहले लाइन सेंटर से देख लें, one two three four five six, यानी कि सिक्स लाइन जानी, छः दूनी बारह। ये डायग्राम कितना हो गया, ये बारह हो गए। अब हमें पता है ये कितने डायग्राम बनते हैं, वन टू, ये थ्री हो जाता है, और फिर एक और दो, यानी कि पाँच ये हो गए आपके। टोटल कितने बन गए, ये पाँच, ठीक। तो कितना हो गया, बारह प्लस पाँच बराबर सत्रह, सत्रह हमारे सी ऑप्शन में है, तो C is the right answer. अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन एट पर। दी गई आकृति में कितने त्रिभुज होंगे, तो आप देख रहे हो कितना डेंजर डायग्राम लग रहा है। अगर इसको काउंट करने बैठेंगे तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे, हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं, इसमें हमें पता है इन आकृति को अलग अलग देख लें, तो हमें पता है इस आकृति में तीन ट्रायंगल बन रहे हैं, इसमें तीन बन रहे हैं, इसमें तीन है और इसमें तीन है, ठीक। ये आपके तीन तीन हो गए। फिर आप देखिए जो नंबर्स अगर हम देखें तो कितने हो गए, तीन तीन छः, छः तीन नौ, नौ तीन बारह, यानी कि बारह तो ये आपके बन गए ट्रायंगल्स। अब इसके आगे हम काउंट कर लें, तेरह चौदह फिर कितना हो गया, पंद्रह हो गया, ये सोलह हो गया, ये सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस एंड बाईस, ये आपके बाईस हो गए। ठीक है, ये तो बाईस हो गए। अब कुछ और भी बने बचे होंगे जो हमें दिख नहीं रहे हैं, तो हम उनको काउंट करते हैं। अब देखिए कौन कौन से हमारे बचे हुए हैं। तो अगर हम देखें कौन सा हमारा आएगा, एक दो तीन चार, तो बाईस प्लस चार बराबर छब्बीस, तो छब्बीस हमारे बी ऑप्शन में है, तो B is the right answer. अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन पर। दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं, ये आपका एक स्टार टाइप की आकृति बनी है, इसमें बताना ए चौदह, B sixteen, B twenty, D eighteen. तो हम सबसे पहले क्या करें, अगर हम देखें कि इसमें कितने बन रहे हैं, इसमें तीन बन रहे हैं, ठीक, और इस वाले में तीन बन रहे हैं, ये तीन तीन हो गए, तो तीन तीन आपके तो छः हो गए, ठीक। और कोई आकृति में बन रहा है, अगर हम काउंट करें तो और कौन से हमारे डायग्राम बनेंगे। फिर अगर हम इस बड़े वाले को देखें तो इसमें एक बन रहा है, दो तीन, तब ये तीन हो जाएंगे। इसको काउंट करेंगे तो एक, ये वाला दो और ये पूरा तीन, ये तीन तीन कितने मिला के बन गए, तीन चकू बारह, यानी कि बारह तो आपके ये हो गए। फिर कितने बचे, ये चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह, मतलब तेरह तो रह गया आपका, तेरह चौदह पंद्रह सोलह आपके ये हो गए, ठीक, तेरह चौदह पंद्रह सोलह एंड ये सत्रह जो बनेगा ये अट्ठारह, यानी कि एक ऐसे जो बन रहा है एक ऐसे बन रहा है, अट्ठारह, तो अट्ठारह हमारे बी ऑप्शन में, डी ऑप्शन में है, तो D is the right answer. अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट है सीरीज का। ये आपको एक स्टार टाइप का बना है आकृति, इसमें कहा गया कितने त्रिभुज होंगे, A nine, B ten, C A six, D eight. तो सबसे पहले हम इनको काउंट कर लें, वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये फाइव बन रहे हैं। और फिर एक वी आकृति देखिए कहाँ कहाँ बन रही है, एक ये दो तीन चार और पाँच, यानी कि पाँच प्लस पाँच कितने बन गए हमारे, दस। दो दस इसमें डायग्राम बनेंगे, दस हमारे बी ऑप्शन में, तो B is the right answer. तो ये थे आपके आज की सीरीज के टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो स्टूडेंट्स इस टाइप के क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कीजिए। अगर कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और दी गई स्क्रीन पर आपका नंबर है, तो उस पर आप एसएमएस करके भी मुझसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Thank you class.